Principles of Systematics module 127, one way ANOVA. One way ANOVA को हम one way analysis of variance भी कहते हैं। ANOVA की बहुत सारी टाइप्स हैं जिसके अंदर one way ANOVA, two way ANOVA, repeated measure ANOVA, factorial ANOVA, nested away ANOVA, बहुत सारी टाइप्स हैं। तो इस मॉड्यूल के अंदर हम ONE-WAY ANOVA के बारे में डिस्कस करेंगे। ONE-WAY ANOVA क्या है? अगर हम एक वक्त में जो हमारा डाटा है उसके कॉलम्स को कंपेयर करना चाहते हैं या फिर हम उसको रो वाइज कंपेयर करना चाहते हैं तो इसको हम ONE-WAY ANOVA कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास तीन डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं। हम फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लाहौर डिस्ट्रिक्ट है, हमारे पास गुजरांवाला डिस्ट्रिक्ट है, हमारे पास सरगोधा डिस्ट्रिक्ट है। हम ये कंपेयर करना चाहते हैं कि इन थ्री डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो सिट्रस प्लांट्स हैं, इन सिट्रस प्लांट्स के ऊपर जो सिट्रस फ्रूट्स लगते हैं उन फ्रूट का जो साइज है उसके अंदर वेरिएशन है या नहीं, और अगर वेरिएशन है तो वो स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट वेरिएशन है या नॉन सिग्निफिकेंट वेरिएशन है। हम क्या करते हैं, हम तीनों डिस्ट्रिक्ट से रैंडमली कोई से 10-10 प्लांट्स सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इन 10 प्लांट्स में से हम रैंडमली 5-5 फ्रूट्स तोड़ते हैं और हर फ्रूट का हम वेट मालूम कर लेते हैं। डिस्ट्रिक्ट 1 से भी हमने जितने भी फ्रूट्स लिए उन सब का वेट कर लिया, डिस्ट्रिक्ट 2 से जितने फ्रूट्स हमारे पास आए उनका वेट भी कर लिया। इसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट 3 जो है उसमें जितने हमने फ्रूट कलेक्ट किए उन सब का हमने वेट मालूम कर लिया। अब हम क्या करेंगे, अब जो डिस्ट्रिक्ट 1 के अंदर जितने भी फ्रूट्स थे इन सब का जो वेट है उसका हमने मीन निकाल लिया, ये ग्रुप मीन आ गया। इसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट 2 के अंदर जितने भी फ्रूट्स थे उनका हमने मीन मालूम कर लिया, ये उस डिस्ट्रिक्ट का ग्रुप मीन आ गया। इसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट 3 जो है उसके भी जितने भी फ्रूट्स थे उन सब का हमने वेट किया और उसका भी मीन निकाल लिया, तो ये उस डिस्ट्रिक्ट का ग्रुप मीन होगा।
अब हमारे पास तीन ग्रुप मीन आ गए। अब इन तीनों ग्रुप मीन्स को हम ऐड कर लेते हैं और इसको तीन पे डिवाइड कर लेते हैं। इस तरीके से हमारे पास एक और मीन वैल्यू आ गई। ये जो मीन वैल्यू आएगी इसको हम ग्रैंड मीन कहेंगे। तो एक हमारे पास ग्रुप मीन आ गया और इसी तरीके से एक हमारे पास ग्रैंड मीन आ गया। अब हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई करके तो ये कंपेयर करना चाहते हैं कि जो तीनों डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तीनों डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो फ्रूट्स थे उसका जो साइज था या उसका जो वेट था उसके अंदर स्टैटिस्टिकल डिफरेंस मौजूद है या नहीं है। तो इस केस के अंदर जो एनालिसिस ऑफ वेरिएंस है ये बेस्ट सूट करता है। इसी तरीके से हमारे पास तीन फर्टिलाइजर्स हैं। हम ये चेक करना चाहते हैं कि इन तीनों फर्टिलाइजर्स में से इनकी जो परफॉर्मेंस है उनके अंदर वेरिएशन है या नहीं, या जिस फील्ड के अंदर हम फर्टिलाइजर वन ऐड करते हैं उन प्लांट्स की हाइट ज़्यादा बढ़ती है या फर्टिलाइजर टू से ज़्यादा बढ़ती है या फर्टिलाइजर थ्री से ज़्यादा बढ़ती है। हमने तीन फील्ड सेलेक्ट किए, एक फील्ड के अंदर हमने फर्टिलाइजर वन अप्लाई किया, दूसरे फील्ड के अंदर फर्टिलाइजर टू अप्लाई किया और तीसरा जो फील्ड था उसके अंदर हमने फर्टिलाइजर थ्री अप्लाई किया। अब ये जो तीनों फील्ड थे इनका साइज एक जैसा होना चाहिए, इनके अंदर बाकी तमाम जो एट्रीब्यूट्स हैं वो एक जैसे होने चाहिए ताकि जो हमारी स्टडी है वो बायस्ड ना हो। सिर्फ फर्टिलाइजर का फर्क है, बाकी तमाम पैरामीटर्स इसके अंदर एक जैसे हैं। अब जब क्रॉप जो है फाइनल स्टेज तक पहुंची तो हमने फील्ड वन के अंदर जितनी प्रोडक्शन हुई, जितने ग्रेन्स बने उसको भी वेट कर लिया, फील्ड टू में से भी और फील्ड थ्री में से भी। उसके बाद अब ये जो हमारे पास तीनों फील्ड्स का जो डाटा आया है, जो ग्रेन्स प्रोड्यूस हुए हैं, उसको हम कंपेयर करना चाहते हैं कि जो हमारे पास टोटल प्रोडक्शन हुई उसके अंदर स्टैटिस्टिकल डिफरेंस मौजूद है या नहीं, या कौन सा ऐसा फील्ड है जिसके अंदर प्रोडक्शन ज्यादा हुई। तो इस केस के अंदर भी हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई कर सकते हैं। तो one way analysis of variance के अंदर हम दो से ज्यादा जो सैंपल्स हैं उनके मीन्स को कंपेयर करते हैं। लेकिन one way analysis of variance के अंदर एक वक्त के अंदर हम कॉलम्स को कंपेयर करते हैं या फिर रोज को कंपेयर करते हैं। इसी वजह से इसको one way analysis of variance कहते हैं। ये एक पैरामीट्रिक टेस्ट है और ये ऐसा डाटा जो कि नॉर्मल हो, जो कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन शो करता हो, उसके ऊपर अप्लाई किया जाता है।